सो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। आ, माता रानी का बुलावा आ गया है तो अब मुझे जाना होगा। तो आप लोग भी चलना है मेरे साथ तो चलिए माता के रानी के मंदिर मैहर। तो जी कौन कौन चलने को तैयार है कमेंट में बताएँ। जय माता दी। सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। आप चलिए, अब नौ दौरों के माता के दिन शुरू हुए हैं, आज से बैठ की लग चुकी है और आज मैं माता का पहला दिन हो गया है और दूसरे दिन सुबह हम निकलेंगे मैहर की ओर। तो आप लोगों को भी घुमाएँगे मैहर और वहाँ करवाएँगे माता रानी के मंदिर के दर्शन। अगर हो पाएगा तो हम माता रानी के भी दर्शन आप लोगों को करवाएँगे। तो बने रहिए हमारे वीडियो पे और देखिए किस तरह से हमारी तैयारी हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं ये हमारा बैग कंप्लीट है जी, और बैग तैयार है। आप सुबह मैं रेडी होंगी, बिट्टू रेडी होगी और जो भी जो जो साथ चलेंगे वो रेडी होंगे और फिर भोजन बनेगा और फिर हम ट्रेन से अपना सफ़र तय करेंगे।
सो गाइस मैं नहा चुकी हूँ, नहा धो के रेडी हो गई हूँ। अब बनाऊँगी खाना। तो खाना बनाने के बाद हम चलते हैं मैहर की ओर।
आ रहे हैं माता रानी के दर्शन करने, शारदा माता के। तो आप लोग भी बोलिए मेरे साथ, जय माता की।
पहुँच चुके हैं स्टेशन। तो अपने स्टेशन, अपने गाँव के नज़दीक स्टेशन है तो वहाँ हम बैठ चुके हैं। तो ये देख सकते हैं, मैं हूँ, मेरी बिट्टू है और ये यहाँ से मालगाड़ी जा रही थी तो काफ़ी आवाज़ मचा रही थी। तो ये देख सकते हैं कितनी लंबी माल, मालगाड़ी है। ये बिट्टू है, ये सपना है छोटी वाली नन और बड़ी दीदी हैं और तनु के पापा हैं। तो हम लोग सब जा रहे हैं मैहर। तो ये देख सकते हैं वो बैठे हुए हैं। ये हम लोगों का सामान रखा हुआ है और ये ट्रेन बार बार थोड़ी थोड़ी देरों पर ट्रेन निकल रही है। तो ये हम पहुँच गए हैं अपने कटनी जंक्शन और कटनी जंक्शन में बैठे हुए हैं। बड़ी गाड़ी का इंतज़ार कर रहे हैं। अभी गाड़ी हमारी आई नहीं है तो सोचा थोड़ी बैठ लिया जाए, खाना भी जाने थे। ये देख सकते हैं ट्रेन में काफ़ी भीड़ थी तो ये ट्रेन से जा रहे हैं। हल्का सा दृश्य देख सकते हैं। हम पहुँच गए हैं शारदा माता रानी के मैहर में। तो यहाँ एक बाजू से एक दीदी थी तो वहीं उनके यहाँ ही रुके हुए थे, क्योंकि इसे रोकने का कोई प्रबंध नहीं था। तो ये बड़ी दीदी लोग हैं, रिश्तेदार हैं, तो उन्हीं के यहाँ हम लोग रुके हुए थे। तो रात हमने वहीं गुजारी, फिर नहा धो के रेडी हो गए और फिर हम चल दिए माता रानी के स्थान। तो ये पहुँच गए हैं मैहर। तो ये देख सकते हैं नवरात्रि का सीज़न चल रहा है, इसलिए थो ज़्यादा नज़दीक नहीं लाते, एक दो किलो की, तीन किलो की मीटर की, किलोमीटर की रास्ता से पैदल चलना पड़ता है। तो ये देख सकते हैं जगह जगह ठेले लगे हुए हैं और हर जगह जगह पानी की व्यवस्थाएँ पर्याप्त रूप से हैं, ठंडे पानी की व्यवस्थाएँ हैं। तो ये देख सकते हैं चाट फुल्की के ठेले लगे हुए हैं। ये हमारे भैया हैं जो आगे आगे चल रहे हैं।
तो ये देख सकते हैं यहाँ कुर्सी उर्सी लगी हुई है, ये लोग खा पी रहे हैं। तो जी हम लोग चल रहे हैं। काफ़ी थक चुके थे, बहुत ही सामान भी था और बिट्टू भी थी। वैसे बिट्टू को मैं तो नहीं ढोई, यही ढोए थे, लेकिन सामान भी था। दीदी लोग फिर भी से लंबी रास्ता थी, ये देख सकते हैं। सीढ़ियाँ चढ़ने का फ़र्स्ट हम सीढ़ी चढ़ रहे हैं, बोलिए जय माँ शारदा की। और सीढ़ी चढ़ने के बाद थक गई थी तो सोची थोड़ी बैठ लूँ, पसीना सीना बहुत आ रहा था। काफ़ी हाँपी साँपी आने लगी थी, ये देख सकते हैं कई लोग कितना चढ़ रहे हैं। और अभी यहाँ से तो कुछ भीड़ नहीं है, लेकिन अभी बीच में काफ़ी भीड़ होगी, इतनी भीड़ ये देख सकते हैं कि अभी से पीछे से कितनी भीड़ हो चुकी है। ये देख सकते हैं लोग एक दूसरे को धक्का मार मार के चढ़ रहे हैं। और ये देख सी अभी यहाँ से बहुत दूर है माता रानी का स्थान। तो चलिए, ये हमने प्रसाद भी खरीद लिया था। तो ये हमारी दीदी, ये मंदिर के ऊपर का दृश्य है। यहाँ भी ये मंदिर आप दिखाई दे रहा है हल्का हल्का आप देख सकते हैं, ये पूरा मंदिर है। माता रानी का वीडियो नहीं बना पाए, आप देख सकते हैं तस्वीर कितनी सुंदर लग रही है माता। और माता रानी के नौ दिन चल रहे हैं तो माता रानी भी बहुत खुश हैं। ये देख सकते हैं मेरी तनु। सोचा कि माता रानी के दर्शन हो गए तो कुछ माता रानी का प्रसाद भी ग्रहण कर ले तो जगह जगह भंडारा हो रहा था तो वहाँ प्रसाद खाने के लिए हम लोग बैठ गए। तो वहाँ कढ़ी चावल मिला और पूड़ी मिली हम लोगों को। तो बोलिए जय माँ शारदा की और माता रानी सा आप सभी की मनोकामनाएँ पूरी करें। और माता रानी के आप लोग भी सब कोई जाइए, माता रानी का दरबार देखिए, बहुत ही सुंदर है। नवरात्रि चल रही है इसलिए भीड़ बहुत ज़्यादा थी, आप कभी भी जा सकते हैं, इतनी ज़्यादा भीड़ नहीं होती है। तो आप देखिए, माता रानी के दर्शन कीजिए, मन्नत मांगिए, श्रद्धा में ही भक्ति है। बोलिए जय माँ शारदा की, हर हर महादेव।